Hello and welcome to Giriraj Himachal. Giriraj Himachal channel पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम नवंबर महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन है वो सब डिस्कस करेंगे। यह वीडियो चार पार्ट्स में होगी and this is part three of November month. इस वीडियो के अंत में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, हाल ही में प्रदेश मंत्रिमंडल ने हिमाचल प्रदेश राजकीय दंत महाविद्यालय शिमला के पीजी एमडीएस विद्यार्थियों की स्टाइपेंड राशि में कितनी बढ़ोतरी करने का निर्णय लिया है? Recently the state cabinet has decided to increase the stipend amount of PG MDS students of Himachal Pradesh government dental college Shimla by how much. तो प्रदेश मंत्रिमंडल ने पाँच हजार रुपये पर मंथ स्टाइपेंड इंक्रीज करने का फैसला लिया है। अब विद्यार्थियों को स्टाइपेंड एक अप्रैल 2021 से प्रथम वर्ष के छात्रों को पैंतीस हजार रुपये के स्थान पर चालीस हजार रुपये, द्वितीय वर्ष के विद्यार्थियों को चालीस हजार के स्थान पर पैंतालीस हजार रुपये और तृतीय वर्ष के विद्यार्थियों को पैंतालीस हजार के स्थान पर पचास हजार रुपये प्रति माह मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना में कितनी नई गतिविधियों को शामिल किया गया है? How many new activities have been included in the Mukhyamantri Swavlamban Yojana recently? तो मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना में हाल ही में 18 नई गतिविधियों को शामिल किया गया है। इस क्वेश्चन का सी आंसर राइट है। प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना 2019 में संशोधन कर इसमें 18 नई गतिविधियां शामिल करने का निर्णय लिया है। अब इस योजना के तहत गतिविधियों की संख्या बढ़कर हो गई है 103। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने वित्त वर्ष 2021-22 के बजट भाषण में मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना में अतिरिक्त गतिविधियों को शामिल करने की घोषणा की थी। योजना के तहत लघु सेवा व व्यावसायिक उद्यमों की सूची में परिरक्षित चारा साइलेज इकाइयों की स्थापना, उन्नत डेयरी विकास परियोजना, दूध और दुग्ध उत्पादों के लिए कोल्ड स्टोरेज सुविधाओं की स्थापना, फार्म स्टे, एग्रो पर्यटन व फार्म पर्यटन, कृषि के लिए खुदरा दुकानों का निर्माण, कृषि उपकरणों व औजारों का निर्माण, सब्जी नर्सरी तैयार करना, उत्तक संवर्धन प्रयोगशाला, कृषि उत्पादों का भंडारण और परिवहन, इंटरनेट ऑफ थिंग्स आधारित vertical farming, petrol pump, EV charging station, ambulance, रेशम प्रसंस्करण इकाई, रेशम रीलिंग इकाइयाँ, ऑक्सीजन क्रायोजेनिक टैंकर सेवाएं, सर्वेयर यूनिट और ड्रिलिंग यूनिट शामिल की गई हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, स्पीति घाटी के चामुर्थी घोड़ों के संरक्षण के लिए प्रदेश पशुपालन विभाग ने स्पीति घाटी में किस स्थान पर प्रजनन केंद्र की स्थापना की है? For the protection of Chamurthi horses of Spiti valley, state animal husbandry department has established a breeding centre at which place in Spiti valley. तो स्पीति वैली में चामुर्थी घोड़ों के संरक्षण के लिए प्रजनन केंद्र की स्थापना की गई है लरी नामक स्थान पर। सो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। पिक्चर में आप देख पा रहे हैं चामुर्थी घोड़े को। देखिए जो ये चामुर्थी घोड़े हैं ये रामपुर में लगने वाले लवी मेले का मुख्य आकर्षण है। लवी मेले में चामुर्थी घोड़ों का व्यापार किया जाता है। अपनी क्षमता और बल कौशल के लिए विख्यात यह घोड़े हिमाचल के ऊपरी पहाड़ी क्षेत्रों, मुख्य रूप से बर्फीली स्पीति घाटी में सिंधु घाटी सभ्यता के समय से पाए जाते हैं। यह नस्ल भारतीय घोड़ों की छह प्रमुख नस्लों में से एक है जो ताकत और अधिक ऊंचाई वाले बर्फ से आच्छादित क्षेत्रों में अपने पांव जमाने की क्षमता के लिए प्रसिद्ध हैं और अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र पर भी अपनी पहचान बना चुके हैं। इन घोड़ों के संरक्षण के लिए प्रदेश पशुपालन विभाग ने स्पीति घाटी के लरी नामक स्थान पर फार्म की स्थापना की है, जिससे इन घोड़ों के संरक्षण एवं संवर्धन में भरपूर सुधार हुआ है। यह केंद्र स्पीति नदी से एक किलोमीटर की दूरी पर स्थापित किया गया है। वर्तमान में इस प्रजनन केंद्र को तीन अलग अलग इकाइयों में विभाजित किया गया है, जिसमें प्रत्येक इकाई में 20 घोड़ों को रखने की क्षमता है और चार घोड़ों की क्षमता वाला एक स्टेलियन शेड भी है। वर्तमान में हिमाचल प्रदेश में चामुर्थी घोड़ों की आबादी हो गई है चार हज़ार। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आप लोगों को याद रखना है। Question number four, doctor Y S Parmar उद्यानिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय नोनी के वैज्ञानिकों द्वारा फ्रेंच बीन की लक्ष्मी पी थर्टी सेवन नामक किस्म किस वर्ष विकसित की गई? In which year the French bean variety named Lakshmi P thirty seven was developed by the scientist of doctor Y S Parmar horticulture and forestry university Nauni. तो Y S Parmar horticulture and forestry university के वैज्ञानिकों ने फ्रेंच बीन की लक्ष्मी पी थर्टी सेवन नामक किस्म विकसित की थी साल उन्नीस सौ इक्यानवे में। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, देवादिदेव हुरंग नारायण का संबंध किस घाटी से है? Devadidev Hurang Narayan is related to which valley? तो देवादिदेव हुरंग नारायण मंडी की चौहार घाटी से संबंधित है। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हिमालय की पीर पंजाल शाखा मुख्य रूप से कौन से जिले में पड़ती है? In which district does the Pir Panjal branch of Himalayas mainly fall? तो हिमालय की पीर पंजाल शाखा मुख्य रूप से चंबा जिले में पड़ती है। ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला हिमालयन फिल्म फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया गया? Very important question, where was the first Himalayan film festival held? तो पहला हिमालयन फिल्म फेस्टिवल आयोजित किया गया लेह लद्दाख में। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा।
यह आयोजित किया गया था 24 से 28 सितंबर 2021 को। ये हम आ गए हैं ऑल इंडिया रेडियो की वेबसाइट पे और यहाँ पर यह आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। देश का पहला हिमालयन फिल्म फेस्टिवल 24 सितंबर से लद्दाख में होगा आयोजित। और इम्पोर्टेंट क्या है, इसका जो उद्घाटन है वो केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर द्वारा किया गया। दूसरा इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इस मौके पर परमवीर चक्र विजेता कैप्टन विक्रम बत्रा के जीवन पर आधारित फिल्म शेरशाह महोत्सव के उद्घाटन सत्र में दिखाई जाएगी। तो आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कैप्टन विक्रम बत्रा का संबंध हिमाचल प्रदेश के किस जिले से है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौते में किस आंदोलन को रोकने का प्रावधान था? Which movement was to be stopped in the Gandhi Irwin pact? तो इसमें था सविनय अवज्ञा आंदोलन को रोकने का प्रावधान। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन पैक्ट साइन किया गया था और यह पहला मौका था जब अंग्रेज सरकार ने भारतीयों के साथ समान स्तर पर कोई समझौता किया था। क्या-क्या समझौते हुए इस पैक्ट में? पहला समझौता इस बात का हुआ कि हिंसा के आरोपियों को छोड़कर बाकी सभी राजनीतिक बंदियों को रिहा किया जाएगा। दूसरा समझौता यह हुआ कि भारतीयों को समुद्र के किनारे नमक बनाने का अधिकार दिया जाएगा। तीसरा समझौता, भारतीय शराब और विदेशी कपड़ों की दुकानों के सामने धरना दे सकते हैं। और चौथा और महत्वपूर्ण समझौता यह था कि आंदोलन के दौरान त्यागपत्र देने वालों को उनके पदों पर पुनः बहाल किया जाएगा। इस समझौते की आखिरी मांग थी कि आंदोलन के दौरान जब्त की गई संपत्ति भी वापस की जाएगी। वहीं इरविन की तरफ से भी कुछ मांगे रखी गई। पहली मांग थी कि सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित कर दिया जाएगा, जो कि मान ली गई। दूसरी मांग थी कि कांग्रेस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेगी, यह भी मांग मान ली गई। तीसरी मांग यह थी कि गांधी जी पुलिस की ज्यादतियों की जांच की मांग छोड़ देंगे। क्वेश्चन नंबर 9, ब्रिक्स देशों का 13वां शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया? In which country was the thirteenth BRICS summit held? तो ब्रिक्स देशों का 13वां शिखर सम्मेलन न्यू दिल्ली भारत में आयोजित किया गया और इस बार यह वर्चुअली आयोजित किया गया है, ऑनलाइन आयोजित किया गया। और इस बार का जो थीम था वो था BRICS at the rate fifteen intra BRICS cooperation for continuity consolidation and consensus. तो थीम भी इंपॉर्टेंट होता है, आपको याद रखना है। और इस बार तो क्योंकि न्यू दिल्ली में इसका आयोजन हुआ है, होस्ट इस बार भारत था, तो यह क्वेश्चन आने के चांस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। देखिए ब्रिक्स का मतलब क्या है, B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China और एस फॉर साउथ अफ्रीका। तो इन पांचों देशों के जो राष्ट्राध्यक्ष हैं तो वो रिप्रेजेंट करते हैं अपने कंट्री को ब्रिक्स सम्मेलन में। पहली बार ब्रिक्स सम्मेलन आयोजित किया गया था 2009 में। साउथ अफ्रीका इसमें बाद में ऐड हुआ है, पहले इसमें सिर्फ 4 ही कंट्री होते थे, ब्राजील, रशिया, इंडिया और चाइना। ठीक है, 2010 में साउथ अफ्रीका इसमें शामिल हो गया था। तो ब्रिक्स की अगर बात की जाए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सम्मेलन है और इसका जो टोटल एरिया कवर होता है वो पूरे विश्व का 26.7% है, ठीक है। और पॉपुलेशन 3.21 बिलियन है। 4 out of 5 member are among the world 10 largest country by population and by area except for South Africa which is 24th in both, ठीक है। ब्रिक्स का अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो ये मिलेगा आपको शंघाई चाइना में, ठीक है। ये ब्रिक्स की बिल्डिंग है, इसको बोलते हैं ब्रिक्स टावर। क्वेश्चन नंबर 10, किस फार्मूला वन रेस चालक ने अपनी सौवीं एफ वन रेस जीतकर रिकॉर्ड बनाया? Which Formula One race driver set a record by winning his 100th Formula One race? तो लुइस हैमिल्टन, पिक्चर में आप देख पा रहे हैं, इन्होंने अपने कैरियर की सौवीं एफ वन रेस जीती, ठीक है, फार्मूला वन रेस जीती। ये मर्सिडीज के चालक हैं और ब्रिटेन से ये संबंध रखते हैं। अब आपके लिए आज का सवाल, इस सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है। काफी इजी क्वेश्चन है, पहले भी कवर कर चुके हैं। हिमाचल प्रदेश में चिनाब नदी को किस अन्य नाम से पुकारा जाता है? ऑप्शंस आर चंद्रकला, चारुदा, चपला, चंद्रभागा। सो जल्दी से कमेंट करिए इस क्वेश्चन का right answer. So friends, thanks for watching. इस वीडियो में इतना ही। You can also follow us on Facebook and Telegram. Keep watching our video. Thank you very much.